Hello friends, good morning. मैं हूं MJ। फ्रेंड्स, एक सवाल मुझे एक व्यूअर ने पूछा था कि जैसे कि आपने बताया, मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने बताया था कि प्लांट के ऊपर से ज़्यादा से ज़्यादा पत्ते कैसे लाए जाएं, तो उससे रिलेटेड मेरी एक वीडियो मौजूद है, उसके अंदर मैंने आपको फर्टिलाइज़र्स भी सजेस्ट किए थे और पूरा कॉन्सेप्ट समझाया था। लेकिन एक व्यूअर का मुझे मैसेज आया है कि हम अपने प्लांट के अंदर जो उसकी स्टेम होती है, उसकी ब्रांचेज़ होती है, उसकी लेटरल ब्रांचेज़, उसकी टर्मिनल ब्रांचेज़, उसको हम कैसे मोटा कर सकते हैं। जैसे कि ये जो दिख रहे हैं कितनी मोटी है, और ऊपर भी अगर आप देख रहे हो एक थिक और हेल्दी ब्रांचेज़ है इसकी। तो ऐसी थिक और हेल्दी ब्रांचेज़ करने के लिए हमें कौन सा फर्टिलाइज़र यूज़ करना है। तो यहाँ पे भी फ्रेंड्स मैं सेम कॉन्सेप्ट आपको समझाना चाहता हूँ कि पर्टिकुलर एक ऐसा कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं बना आज तक जिसकी वजह से आपके जो प्लांट की स्टेम है वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत बन जाएगी और एकदम थिक और मोटी बन जाएगी। ये सेम सारी चीज़ें उसी पैटर्न पे काम करती है जैसे कि हम ह्यूमंस काम करते हैं। अगर आप एक ही फूड खाते रहोगे तो बाद में ऐसा नहीं है कि आप एकदम स्ट्रांग हो जाओगे। आपको एक बैलेंस डाइट लेना ज़रूरी है, तभी जाके आप हेल्दी बन सकते हो। सेम पैटर्न से सेम पैटर्न से फ्रेंड्स हम अपने रोजेस को भी खाना खिला सकते हैं। एक बैलेंस डाइट हमें अपने प्लांट को प्रोवाइड करना होता है जिसकी वजह से उसकी ओवरऑल ग्रोथ होगी। आपके प्लांट के पत्ते भी आएंगे, आपके प्लांट की स्टेम ग्रोथ भी मोटी होगी। तो कौन सा ऐसा बैलेंस डाइट है? देखिए, उसका बैलेंस, जो प्लांट का बैलेंस डाइट होता है, जो मेन जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं प्लांट के, वो है नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। लेकिन उससे भी ऊपर ज़रूरी है सनलाइट, वाटर, एयर सर्कुलेशन। ये तीन चीज़ें भी उससे भी, फर्टिलाइज़र से भी ज़्यादा ज़रूरी है जो आपके प्लांट की ग्रोथ को एक अच्छी ग्रोथ में कन्वर्ट कर सकता है। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि वो है पानी। देखिए, हम पानी में बहुत सारी चीज़ें अलग अलग, देखिए अलग अलग सिटी के अलग अलग पानी होते हैं, आप सभी को पता है। पानी का टीडीएस अलग अलग होता है। लेकिन हाँ, अगर आप रोज़ ग्रोइंग करते हो, आपको पता होना चाहिए कि रोज़ को कितना टीडीएस तक का पानी चाहिए। तो रोज़ को फ्रेंड्स डेढ़ सौ से तीन सौ, मैक्सिमम तीन सौ, अगर उससे ज़्यादा अगर टीडीएस हुआ तो बाद में आपके प्लांट की जो ग्रोथ है वो स्लो हो जाएगी, आपको चाहिए ऐसा रिजल्ट नहीं मिलेगा, आपका प्लांट थिक स्टेम प्रोड्यूस नहीं करेगा, आपका प्लांट ज़्यादा लीव्स प्रोड्यूस नहीं करेगा। तो अगर आपके जो पानी का टीडीएस है वो डेढ़ सौ से ढाई सौ या तो तीन सौ तक होगा तो बाद में आपका जो प्लांट है वो अच्छी ग्रोथ कर सकता है। ये पहला क्राइटेरिया है। दूसरा क्राइटेरिया है वो है सनलाइट, यानी कि ऐसा लोकेशन जहाँ पे उसको कम से कम चार पाँच घंटे की डायरेक्ट सनलाइट मिल सके। लेकिन अगर आपके यहाँ एक ऐसा लोकेशन हो जहाँ पे सनलाइट छनके आती है, यानी कि ऊपर बहुत सारे पेड़, घने पेड़ हो, लेकिन फिर भी जो सनलाइट आती है वो पेड़ से फिल्टर होके आती है, तो ये सनलाइट भी प्लांट के लिए यूज़फुल रहेगी, आपका प्लांट अच्छी ग्रोथ कर सकेगा। लेकिन आपने एक ऐसे लोकेशन में प्लांट को रखा है जहाँ पे अंधेरा हो, फॉर एग्जाम्पल, बहुत सारे लोग बालकनी में प्लांट ग्रो करते हैं, लेकिन बालकनी में एक ऐसे डायरेक्शन में प्लांट ग्रो करते हैं जहाँ से सनलाइट की सिर्फ ब्राइटनेस आती है और डार्क ब्राइटनेस आती है। ब्राइटनेस भी दो टाइप की होती है, जैसे कि अभी मैंने एक एग्जांपल बताया कि अगर आपके आसपास पेड़ पौधे ज़्यादा है, लेकिन जो सनलाइट की वो ब्राइटनेस जो आती है वो फुल ब्राइटनेस होती है, वो ब्राइटनेस में आपके प्लांट अच्छे होंगे। लेकिन ऐसी ब्राइटनेस जो डार्क ब्राइटनेस हो, वो डार्क ब्राइटनेस में आपके रोजेस कभी भी नहीं चल पाएंगे। तो इसीलिए आपको ये चीज़ का भी ध्यान देना है कि अगर आप हेल्दी रोज़ ग्रो करना चाहते हो तो बाद में आप अपने पौधे को एक अच्छी सनलाइट वाले लोकेशन में रखिए। तीसरी कंडीशन वो है हवा, यानी कि एयर। तो प्लांट को भी एक ऐसा लोकेशन दीजिए जहाँ पे उसको एयर सर्कुलेशन, एयर मूवमेंट अच्छी मिले, यानी कि जहाँ पे एयर फ्लो हो, आप आपका जो प्लांट है वो हवा में झूलता रहे धीरे धीरे। ऐसे लोकेशन में अगर आपने प्लांट को रखा है तो प्लांट को ऐसा लोकेशन बहुत अच्छा लगेगा। तो ये पहली क्राइटेरिया है जो आपको फुलफिल करनी है अगर आप अपने प्लांट के ऊपर हेल्दी स्टेम और हेल्दी लीव्स लेना चाहते हैं। बात करेंगे दूसरे क्राइटेरिया की, वो है फर्टिलाइज़र्स। फर्टिलाइज़र में प्लांट के आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, लेकिन आपको एक चीज़ को ध्यान देना है कि ORGANIC FERTILIZERS कोई भी प्लांट का बेस होता है। ORGANIC FERTILIZERS के बिना आपके प्लांट एक हेल्दी ग्रोथ नहीं ले पाएंगे। तो ORGANIC FERTILIZERS में बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि वर्मी कॉम्पोस्ट, काउडंग कॉम्पोस्ट, बाद में अलग-अलग टाइप के ORGANIC FERTILIZERS हैं, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा सा डीप में नहीं जाऊँगा, वीडियो लंबी हो जाएगी। मैंने ORGANIC FERTILIZERS पे एक वीडियो बनाई है जो अभी आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख रहे हो, वहाँ पे आप जाके वो वीडियो देख सकते हो कि at present situation climatic condition के अकॉर्डिंग आपको कौन सा ORGANIC FERTILIZER use करना है। तो ORGANIC FERTILIZERS में बेनिफिशियल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और फंगस होते हैं जो आपके प्लांट को न्यूट्रिएंट्स पहुंचाने में हेल्प करते हैं। लेकिन रोज़ एक ऐसा प्लांट है जिसको हम हैवी फीडर बोलते हैं। तो अगर आप अपने प्लांट के ऊपर फास्ट ग्रोथ लेना चाहते हो, एक हेल्दी ग्रोथ लेना चाहते हो, तो थोड़ा अगर आप केमिकल फर्टिलाइजर्स भी यूज़ करोगे तो आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो यहाँ पे बात आएगी फ्रेंड्स कि हम अपने रोजेस के ऊपर एक हेल्दी और मोटी स्टेम कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, कैसे हम मैक्सिमम शूट्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये एक दो दिन का प्रोसेस नहीं है। सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपको अपने प्लांट की एक अच्छी हेल्दी और विगरस ग्रोथ लेने के लिए आपको अपने प्लांट के ऊपर पिंचिंग करना है। देखिए पिंचिंग का जो प्रोसेस है ये पूरा साल चलता रहेगा। जैसे ही फ्रेंड्स प्लांट की फ्लावरिंग सीज़न ख़त्म होती है, यानी कि मार्च या 15 अप्रैल के बाद प्लांट की फ्लावरिंग सीज़न ख़त्म हो जाती है, उसके बाद शुरू होती है गर्मियाँ। तो गर्मियों की सीज़न में मैंने आपको जो फर्स्ट क्राइटेरिया बताया है वो क्राइटेरिया आपको फुलफिल करना है और बाद में आपको अपने प्लांट के अंदर पिंचिंग रेगुलर बेसिस पे करते रहना है। फ्लावर बड्स को पिंच करते रहिए, आपका प्लांट धीरे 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 करके ज़्यादा लीव्स प्रोड्यूस करेगा और ज़्यादा ब्रांचेस प्रोड्यूस करेगा। और अगर आप ठीक तरीके से पहला क्राइटेरिया फुलफिल करते हो तो बाद में आपका प्लांट एक हेल्दी ब्रांच भी प्रोड्यूस करना शुरू कर लेगा और आपके प्लांट के ऊपर से बेजल भी आना शुरू हो सकते हैं। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें जो आप मैं बता रहा हूँ उसका जो बेस है वो पहला क्राइटेरिया है जो अभी हमने बात की थी। तो जैसे कि आप पिंचिंग करते रहोगे, अप टू आपको पिंचिंग करते रहना है अक्टूबर, या तो जब तक आपके यहाँ टेम्परेचर अट्ठारह डिग्री, रात का टेम्परेचर 18 डिग्री से नीचे नहीं जाता, तब तक अगर आप पिंचिंग करते रहोगे तो आपका प्लांट तब तक बहुत सारे पत्ते डेवलप कर सकता है और healthy healthy stem, healthy shoots produce कर सकता है। लेकिन यहाँ पे बीच में फ्रेंड्स हमें बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। उनमें से सबसे चैलेंजिंग सिचुएशन होगी वो है पेस्ट अटैक की। आपके प्लांट के पत्ते को ख़राब करने के लिए माइट्स, थ्रिप्स जैसी बीमारी लग सकती है। आपकी जो स्टेम को ख़राब करने के लिए डाइबैक जैसी बीमारी लग सकती है। बाद में दूसरी बहुत सारी स्टेम से रिलेटेड बीमारी होती है जो आपके प्लांट के ऊपर लग सकती है। तो उसके लिए आपको इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना होगा, फंगीसाइड का स्प्रे करना होगा एक रेगुलर इंटरवल पे। हर 10 दिन में, 12 दिन में एक बार आप कोई भी अच्छा सा फंगीसाइड और इंसेक्टिसाइड आप अपने पौधे के ऊपर स्प्रे कर सकते हैं। मैंने अभी लास्ट वीडियो ही बनाई है कि अभी एट प्रेजेंट सिचुएशन में कौन सा फंग, कौन सा इंसेक्टिसाइड हमारे प्लांट्स के लिए सेफ रहेगा, अच्छा रहेगा। वो वीडियो का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ पे जाके वो वीडियो देख सकते हो। तो फंगीसाइड, इंसेक्टिसाइड रेगुलर बेसिस पे चलने चाहिए, तभी जाके आपको फाइनल रिजल्ट अच्छा मिल सकता है। दूसरा जो मुश्किलों का सामना आपको करना पड़ेगा वो है बारिश का। बारिश की सीज़न के दौरान आपके प्लांट के अंदर यानी कि रूट सिस्टम के आसपास रॉटिंग क्रिएट हो सकती है। वो रॉटिंग आपके प्लांट की स्टेम को गला सकती है। यहाँ पे मैं एक और चीज़ ऐड करना चाहता हूँ फ्रेंड्स कि अगर बारिश की सीज़न में जब आप अपने प्लांट के अंदर एक्सेस फर्टिलाइज़र्स देते हो, मे बी वो कोई भी फर्टिलाइज़र हो, नाइट्रोजन हो, कैल्शियम नाइट्रेट हो, मैग्नीशियम नाइट्रेट हो, या तो एक्सेस फर्टिलाइज़र देते हो, तो प्लांट की जो स्टेम होगी, ये जो स्टेम है इसकी, ये सॉफ्ट होना स्टार्ट हो जाएगी और ये सॉफ्टनेस की वजह से आपकी जो स्टेम है वो गलना भी स्टार्ट हो सकती है, यानी कि डाईबैक मार सकती है। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा जो आपको बारिश की सीज़न में फेस करना होगा। चीज़ ध्यान रखिए कि बारिश की सीज़न में ज़्यादा फर्टिलाइज़र हमें अपने पौधे को नहीं देना है, क्योंकि प्लांट ऑलरेडी सॉफ्ट हो चुका होता है बारिश के पानी की वजह से, ना एक्सेस नाइट्रोजन जो एटमॉस्फेयर में जमा रहता है उसकी वजह से, तो इसीलिए हमें एक्सेस फर्टिलाइज़र प्लांट को नहीं देना है। तो ये चीज़ हमें बारिश की सीज़न में फेस करनी होगी। तो ये दो चीज़ें अगर आप फेस कर लोगे, ये आप मैनेज कर लोगे, तो बाद में फाइनली अप टू अक्टूबर तक आपका एक प्लांट एक हेल्दी प्लांट में कन्वर्ट हो सकता है। आपके प्लांट के ऊपर बहुत अच्छी हेल्दी और मोटी स्टेम प्रोड्यूस हो सकती है।
अब बेसिकली फ्रेंड्स फर्टिलाइज़र में एक फर्टिलाइज़र एक ऐसा फर्टिलाइज़र है जो हमारे रोजेस के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी फर्टिलाइज़र है और वो फर्टिलाइज़र एक मेजर रोल प्ले करता है आपके प्लांट के ऊपर एक हेल्दी और मोटी शूट्स प्रोड्यूस करने में, और वो फर्टिलाइज़र है फॉस्फोरस। अब फॉस्फोरस एक ऐसा फर्टिलाइज़र है जिसकी वजह से आपके जो प्लांट के रूट सिस्टम वो डेवलप होंगे। जितने ज़्यादा विगरस रूट सिस्टम आपके प्लांट के डेवलप होंगे, आपका प्लांट उतनी ही ज़्यादा ब्रांचेस प्रोड्यूस करेगा और जितनी ज़्यादा रूट सिस्टम विगरस होते रहेंगे, आपके प्लांट मोटी और हेल्दी स्टेम प्रोड्यूस करेंगे। तो फॉस्फोरस आपके प्लांट को देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो रोजेज़ के लिए इसीलिए यही माना जाता है कि बारह इकसठ zero fertilizer one of the best fertilizers roses के लिए माने जाते हैं। डीएपी फर्टिलाइजर्स भी हमारे रोजेज़ के लिए बेस्ट फर्टिलाइज़र माना जाता है क्योंकि ये फर्टिलाइज़र में फॉस्फोरस का रेशियो सबसे हाई होता है और उसके अंदर नाइट्रोजन एक लिमिटेड क्वांटिटी में होता है, जिसकी वजह से आपके जो प्लांट के अंदर नाइट्रोजन की जो टॉक्सिसिटी है, नाइट्रोजन के जो डिसएडवांटेजेस है वो भी नहीं होंगे। तो इसीलिए बारह इकसठ ये फर्टिलाइज़र माना जाता है जिसकी वजह से आपके जो प्लांट के ऊपर मैक्सिमम लीव्स प्रोड्यूस होंगे, मैक्सिमम ब्रांचेस प्रोड्यूस होंगी, मैक्सिमम रूट सिस्टम प्रोड्यूस होंगे और आपके प्लांट की जो स्टेम की थिकनेस है वो भी बढ़ती जाएगी। लेकिन यही एक सारे सवाल का जवाब नहीं है, आपको मैग्नीशियम और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी अप्लाई करना पड़ेगा। मैग्नीशियम सल्फेट एक ऐसा फर्टिलाइज़र है जो आपके पौधों के अंदर फोटोसिंथेसिस एक्टिविटी को परफॉर्म करने में हेल्प करता है। जितनी अच्छी प्लांट की फोटोसिंथेसिस एक्टिविटी चलेगी, आपके प्लांट के ऊपर बड़े पत्ते निकलेंगे, ज़्यादा ब्रांचेस निकलेगी। तो मैग्नीशियम सल्फेट ज़रूरी है। और माइक्रोन्यूट्रिएंट, माइक्रोन्यूट्रिएंट एक ऐसे न्यूट्रिएंट है जो रेगुलर बेसिस पे नहीं दिया जाता। आप महीने डेढ़ महीने में एक बार अपने प्लांट को माइक्रोन्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करिए, जिसकी वजह से आपके प्लांट की स्टेम, आपके प्लांट के लीव्स हरे भरे हमेशा मेंटेन रहेंगे। तो ये कुछ ऐसे चीज़ें हैं जो ध्यान रखनी है जिसकी वजह से आपके प्लांट भी मैक्सिमम स्टेम प्रोड्यूस करेंगे और बाद में एक मोटी स्टेम भी प्रोड्यूस करेगा। और हो सकता है कि जितने ज़्यादा विगरस रूट सिस्टम होंगे आपका प्लांट बेजल भी प्रोड्यूस कर सकता है। जैसे कि यहाँ पे जो देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये प्लांट अभी एक साल का भी नहीं है, यहाँ पे इसके दो बेजल्स निकल रहे हैं। तो ये प्लांट मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहा है। वो बेजल इसलिए निकल रहे हैं क्योंकि प्लांट के रूट सिस्टम उतने ही ज़्यादा तेज़ी के साथ बढ़ रहे हैं। रूट सिस्टम बढ़ने का रीज़न भी मैंने अभी आपको बता दिया था। तो अगर आपको किसी भी टाइप का कन्फ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड, तो आप प्लीज़ मुझे टेलीग्राम ग्रुप में कॉन्टैक्ट करिए। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स और हैप्पी गार्डनिंग।